So guys हमारे Free Fire का OB45 अपडेट यहाँ पर आ चुका है और अपडेट आने के बाद आपका भी यहाँ पर sensitivity बिल्कुल खराब हो गया होगा ना आपका headshot वगेरा सही से लग रहा होगा और आपका gameplay भी इतने अच्छे से नहीं हो पा रहा होगा या फिर आपका phone किसी भी company का हो आज की वीडियो के अंदर में आपको ऐसी sensitivity बताऊंगा जिसको यूज करने के बाद आपका gameplay भी काफी जादा इंप्रूव होगा और आपका headshot भी यहाँ पर एकदम मक्खन की तरह लगने वाला है तो बिना किसी time waste के वीडियो को करते हैं start तो सबसे पहले आपको यहाँ पर training ground के अंदर चले जाना है और आपको यहाँ पर जितना भी sensitivity है इसको यहाँ पर zero कर देना है मैं शुरुआत से आपको बतायता हूं कि कैसे आपको आपने phone के हिसाप से सबसे best sensitivity ढूणना है तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आपको general sensitivity कितना रखना होता है तो भाई लोग general sensitivity के बारे हम आप लोगों को नहीं पता है तुम्हें बतायता हूं तो जैसे आप running बगएरा करते हो उसके बाद अपना phone को जैसे यहाँ पर rotate करते हो उसकी screen सबसे पहले किया करना है तो इसका मतलब यह की मेरा sensitivity यहाँ पर कुछ जादा ही हाई हो चुका है तो उसके बाद क्या करना आपको जो यहाँ पर red dot का sensitivity यहाँ पर थोड़ा सा कम करना है तो देख सकते हो guys मैंने थोड़ा सा यहाँ पर कम किया है उसके बाद भी देख सकते हो sensitivity यहाँ पर ठीक से नहीं वर्क कर रहा है मतलब यहाँ पर मेरा headshot यहाँ ठीक से connect नहीं हो रहा red dot के अंदर तो आपको क्या करना फीर से यहाँ पर जो sensitivity को थोड़ा से यहाँ पर कम करना है तो देख सकते हो मैंने यहाँ पर sensitivity को थोड़ा सा कम कर दिया है तो देख सकते हो मैंने यहाँ पर red dot के लिए एकदम best sensitivity यहाँ पर ढूंड लिया है तो उसी तरह आपको यहाँ पर जो 2x scope को अभी यहाँ पर sensitivity ढूंड लेना है पहले आपको आपका sensitivity पूरा full कर लेना 2x का तो आपको आपके फोन के यहाँ पर best sensitivity मिल जाएगा तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आता अपने फ्रेंड लोग को शेर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल मत बुनला मैं मिल तब से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई